Hello everyone, welcome to Learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class10 hindi की बुक का चैप्टर 3 topi shukla. और ये जो चैप्टर है ये है संचयन, जो आपका हिंदी कोर्स भी है। तो हम काफ़ी सारा ये चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। इसका जो फर्स्ट पार्ट है और सेकंड पार्ट है वो हम देख चुके हैं। मतलब ये सेकंड पार्ट है वीडियो का, बट चैप्टर को तीन भागों में डिवाइड किया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग अब हम देखते हैं। और इसके बाद सबका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, इसका पीडीएफ आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। तो टोपी ने, इसके पहले का हो चुका है, तो टोपी ने 10 अक्टूबर सन 45 को कसम खाई, यानी कि 10 अक्टूबर 1945 को कसम खाई कि अब वह किसी ऐसे लड़के से दोस्ती नहीं करेगा जिसका बाप ऐसी नौकरी करता हो जिसमें बदली होती रहे। तो उसने ये कसम खाई कि वो ऐसे मतलब ऐसे इंसान से दोस्ती नहीं करेगा जिसके फादर का ट्रांसफ़र होता रहे जगह जगह। तो ये उसने कसम खाई 10 अक्टूबर को। 10 अक्टूबर सन 45 का यूँ तो कोई महत्व नहीं, परंतु टोपी के आत्म इतिहास में इस तारीख का बहुत महत्व है, क्योंकि इसी तारीख को इफ़न के पिता बदली पर मुरादाबाद चले गए। अब उसे 10 को ही कसम खाई कि भाई मैं कभी ऐसे व्यक्ति से जो है दोस्ती नहीं करूँगा जिसके फादर ट्रांसफ़र होके जाते रहे, क्योंकि फिर वो बच्चा भी चला जाएगा जो उसका दोस्त होगा। अब उसी दिन उसके दोस्त का ट्रांसफ़र होगा। तो वैसे राइटर कहते हैं इतिहास में तो कोई इसकी इंपॉर्टेंस नहीं है, पर टोपी के जो अगर जीवन की हम बात करें तो उसमें इस दिन की बड़ी इंपॉर्टेंस है। इफ़न की दादी के मरने के थोड़े ही दिन बाद यह तबादला हुआ था। तबादला यानी कि ट्रांसफ़र। तो इफ़न की दादी वैसे ही मतलब बहुत ज़्यादा पसंद थी टोपी को, वो चली गई, टोपी को बहुत दुख हुआ। और फिर अब तबादला भी हो गया, यानी कि ट्रांसफ़र भी हो गया उसके इफ़न दोस्त के पापा का, मतलब अब इफ़न को भी जाना पड़ेगा वहाँ से। इसलिए टोपी और अकेला हो गया, क्योंकि दूसरे कलेक्टर ठाकुर हेडाम सिंह के तीन लड़कों में से कोई उसका दोस्त न बन सका। अब जो दूसरे कलेक्टर आए उनके तीन लड़के थे, बट कोई भी टोपी का दोस्त नहीं बन सका, क्योंकि जो इफ़न के फादर थे वो भी कलेक्टर थे। जब वो गए तो फिर एक और नए कलेक्टर आए, मगर उनके जो बेटे थे ना वो टोपी के दोस्त न बन पाए। डब्बू बहुत छोटा था, बीलू बहुत बड़ा था, गुड्डू था तो बराबर का, पर केवल अंग्रेजी बोलता था। और यह बात भी थी कि उन तीनों को इसका एहसास था कि वे कलेक्टर के बेटे हैं। किसी ने टोपी को मुंह नहीं लगाया, तो वो उनको एहसास था, यानी कि उनको पता था कि उनके फादर बहुत बड़ी पोस्ट पे, तो टोपी से तो भाई किसी ने बात ही नहीं की। माली और चपरासी टोपी को पहचानते थे, इसलिए वह बंगले में पहुंच गया। बीलू, गुड्डू और डब्बू उस समय क्रिकेट खेल रहे थे। डब्बू ने हिट किया, गेंद सीधी टोपी के मुंह पर आई। उसने घबराकर हाथ उठाया, गेंद उसके हाथ में आ गई। हाउस that, तो मतलब वो तो ना क्रिकेट खेल रहे थे तो उसके आगे आई तो टोपी ने मतलब हाथ से उसको पकड़ लिया। हाउस that फिर बोला। हेड माली एम्पायर था, उसने उंगली उठा दी। वह बेचारा केवल यह समझ सका कि जब हाउस that का शोर हो उसे उंगली उठा देनी चाहिए, तो बस उसे उंगली उठा देनी चाहिए। माली को बस इतना ही पता था, उसके अलावा उसे कुछ नहीं पता था। Who are you, डब्बू ने सवाल किया। अब ये गेंद किसने उठाई थी? गेंद जो पकड़ ली थी वो टोपी ने पकड़ ली थी। अब वो तीन बच्चे कलेक्टर के वो खेल रहे थे। अब एकदम से क्योंकि टोपी अंदर की तरफ आ गया था और उसने गेंद भी पकड़ ली थी, तो डब्बू ने पूछा कि तुम कौन हो? बलभद्र नारायण, टोपी ने जवाब दिया। तो टोपी का नाम क्या था? बलभद्र नारायण था। हु इज़ योर फादर? तो टोपी से उसने पूछा कि तुम्हारे फादर कौन है? ये सवाल डग्गू ने किया। डग्गू ने कहा कि तुम्हारे फादर कौन है? तो देखिए इस तरीके से ये बच्चे गेम खेल रहे हैं और ये टोपी है जिसने बॉल को पकड़ लिया है। फिर बच्चे अब उससे वार्तालाप कर रहे हैं। उसने कहा कि तुम्हारे फादर कौन है? तो उसने कहा भृगु नारायण। ए, ब्लू ने एम्पायर की आवाज़ दी। ई, भृगु नारायण कौन है? ए, एनी ऑफ आवर चपरासीज। तो वो कहता है कि भृगु नारायण कौन है, कि क्या हमारा कोई चपरासी है? नहीं साहब, एम्पायर ने कहा, शहर के मशहूर दागदर है। तो उन्होंने कहा शहर के मशहूर जो है वो डॉक्टर हैं भृगु नारायण दागदर, मतलब यहाँ पे जो भृगु नारायण है वो एक डॉक्टर है। यू मीन डॉक्टर? डब्बू ने सवाल किया। यस सर, हेड माली को इतनी अंग्रेजी आ गई थी। बस but he looks so clumsy, Bilu बोला। तो उसने, बीलू ने बोला but he look so clumsy, यानी कि काफ़ी गंदा सा लग रहा है, इसके फादर डॉक्टर हैं। ए, टोपी अकड़ गया। तनी ज़बनिया संभाल के बोलो, एक लप्पड़ में नीचे लगी हो। तो मतलब अब टोप, टोपी को बड़ा बुरा लगा कि हाँ मैं भैया अगर कोई आपको कहेगा कि आप तो बड़े क्लमजी हो, बड़े गंदे से दिख रहे हो, तो आपको गुस्सा आ जाएगा। तो टोपी को भी गुस्सा आ गया। तो टोपी ने कहा कि ज़रा ज़बान संभाल के बोलो, एक लप्पड़ में नीचे गिरा दूंगा, एक थप्पड़ में मतलब नीचे में तुम्हें गिरा दूंगा। ओ यू, बीलू ने हाथ चला दिया। टोपी लुढ़क गया। फिर वह गालियाँ बकता हुआ उठा। तो मतलब हाथ चला दिया बीलू ने, कलेक्टर के वन ऑफ द सन्स ने हाथ चला दिया और बीलू जो है ने हाथ चलाया, टोपी लुढ़क गया और फिर उसके बाद गालियाँ बकने लगा। परंतु हेड माली बीच में आ गया और डब्बू ने अपनी एल्सेशियन को सुस्कार दिया। तो एल्सेशियन यानी कि डॉग था, और उसने मतलब डब्बू ने अपने कुत्ते को इशारा कर दिया और कुत्ता जो है वो टोपी पर झपट पड़ा। पेट में सात सुइयां भुकी तो टोपी के होश ठिकाने आए। अब उसको अल्सेशियन डॉग ने काट वाट लिया था, तो अब उसके पेट में, किसके, टोपी के पेट में लगभग सात सुइयां लगी और फिर उसने कलेक्टर साहब के बंगले का रुख नहीं किया। परंतु प्रश्न यह खड़ा हो गया कि फिर आखिर वह क्या करे। घर में ले देकर बूढ़ी नौकरानी सीता थी जो उसका दुख दर्द समझती थी। अब उसका एक ही दोस्त था बेचारे का, मतलब टोपी का इफ़न ही दोस्त था, वो तो चला गया था। अब वो करे तो क्या करे, उसको समझ नहीं आ रहा था। घर में सिर्फ नौकरानी सीता थी जो उसका टोपी का दुख दर्द समझती थी, बाकी तो कोई टोपी को समझता ही नहीं था। तो वह उसी के पल्लू में चला गया और सीता की छाया में जाने के बाद उसकी आत्मा भी छोटी हो गई। सीता को घर के सभी छोटे बड़े डांट लिया करते थे। टोपी को भी घर के सभी छोटे बड़े डांट लिया करते थे, इसलिए दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे। तो टोपी को भी कोई इज्जत नहीं करता था अपने घर में और नौकरानी की तो कोई करता ही नहीं था, तो इसलिए एक दूसरे के वो दोनों दोस्त बन गए। टेक मत किया करो बाबू। एक रात जब मुन्नी बाबू और भैरव का दास करने पर वह बहुत पिटा तो सीता ने उसे अपनी कोठरी में ले जाकर समझाना शुरू किया। तो एक रात मतलब बहुत पिट गया था टोपी, तो फिर सीता ने ही उसको समझाया। बात यह हुई कि जाड़ों के दिन थे। मुन्नी बाबू के लिए कोट का नया कपड़ा आया, भैरव के लिए भी नया कोट बना। टोपी को मुन्नी बाबू का कोट मिला। कोट बिल्कुल नया था, मुन्नी बाबू को पसंद नहीं आया था, फिर भी बना तो था ही उन्हीं के लिए, था तो उतरन। तो मतलब बेचारे टोपी को भी पुराने कपड़े ही मिलते थे घर में। टोपी ने वह कोट उसी वक्त दूसरी नौकरानी केतकी के बेटे को दे दिया था। तो भाई उसने सोचा टोपी ने कि मैं ये उतरन नहीं पहनूंगा, मतलब पुराना कोट नहीं पहनूंगा, तो तभी नौकरानी के बेटे को दे दिया। दूसरी नौकरानी थी केतकी, उसके बेटे को दे दिया। उसका बेटा तो खुश हो गया। नौकरानी के बच्चे को दी जाने वाली चीज़ वापस तो ली नहीं जा सकती थी, इसलिए तय हुआ कि टोपी जाड़ा खाए। तो मतलब टोपी को कोई और कोट ही नहीं दिया गया। हम जाड़ा ओड़ा ना खाएंगे, भात खाएंगे, टोपी ने कहा। तो टोपी मतलब इतना गंदा व्यवहार, पता नहीं क्या चैप्टर है इसमें, अपने ही बच्चे के साथ वो इतना बेकार व्यवहार क्यों करते थे। तुम जूते खाओ, सुभद्रा देवी बोली। तो दादी मतलब कहती थी कि तुम चावल वावल और कुछ नहीं खाओगे, तुम जूते खाओगे। आपको यो ना मालूम कि जूता खाया ना जात पहना जात है। तो वो टोपी बोलता है कि आपको ये नहीं पता कि जूता खाया नहीं जाता, जूता पहना जाता है। दादी से बदतमीजी करते हो, मुन्नी बाबू ने बिगड़ कर कहा। त का हम इतनी पूजा करें, फिर क्या था, दादी ने आसमान सिर पर उठा लिया, राम दुलारी ने उसे पीटना शुरू कर दिया। अब फिर दादी भी हंगामा करने लगी और बेचारे टोपी की माँ उसको पीटने लगी। क्या गंदा सी बात है भाई, बेचारे टोपी के साथ बड़ा गलत हो रहा है। तू दसवां में पहुंच गई बाढ़, सीता ने कहा। तुहे दादी से टर्रव के ताना चही किनो ऊ तोहार दादी बाड़न। तो वो मतलब ऐसा बोलता है कि तुम दसवीं में हो, तुम दादी से मतलब बहस बहस मत करो और मतलब दादी से छोड़ो, है ना। सीता ने तो बड़ी आसानी से कह दिया कि वह दसवीं में पहुंच गया है, परंतु यह बात इतनी आसान नहीं थी। दसवीं में पहुंचने के लिए उसे बड़े पापड़ बेलने पड़े। दो साल तो वह फेल ही हुआ। नवे में तो वह आ, सन उनचास में ही पहुंच गया था, परंतु दसवीं में सन बावन में पहुंच सका है। तो नवे में नाइन्थ क्लास में दो बार जो है टोपी फेल हो गया था। बस जब वह पहली बार फेल हुआ तो मुन्नी बाबू इंटरमीडिएट में फ़र्स्ट आए और भैरव छठे में। तो भैरव छठे में फ़र्स्ट आ गए, मुन्नी बाबू इंटरमीडिएट मतलब ट्वेल्थ में फ़र्स्ट आ गए, बट टोपी तो फेल हो रहा था बेचारा। सारे घर ने उसे जबान की नोक पर रख लिया। वह बहुत रोया, मतलब बहुत ज़्यादा डांट पड़ी थी क्योंकि वो फेल हो गया था। जब बात यह थी कि वह गाउदी था। वह काफ़ी तेज़ था, परंतु उसे कोई पढ़ने ही नहीं देता था। वह गाउदी था। देखो इसका ये मतलब है थर्टी फोर पे है भोंदू बुद्धू, मतलब थोड़ा बेचारा बुद्धू सा था और उसे कोई उसको ऐसा लगता था उसे कोई पढ़ने नहीं देता। वह जब पढ़ने बैठता मुन्नी बाबू को कोई काम निकल आता। ये राम दुलारी को ऐसी कोई चीज़ मंगवानी पड़ती जो नौकरों से नहीं मंगवाई जा सकती थी। बेचारे को कोई पढ़ने ही नहीं देता था, सब डिस्टर्ब करते रहते थे। यह सब कुछ ना होता तो पता चलता कि भैरव ने उसकी कापियों के हवाई जहाज उड़ा डाले हैं। अब उसका छोटा भाई जो था भैरव, उसने हवाई जहाज़ बना के डाल देता था वो टोपी की कॉपियों के। दूसरे साल उसे टाइफॉइड हो गया। तीसरे साल वह थर्ड डिवीज़न में पास हो गया। यह थर्ड डिवीज़न कलंक के टीके की तरह उसके माथे से चिपक गया था, क्योंकि वो थर्ड डिवीज़न से पास हुआ तो सब उसको सुनाते रहते थे, मतलब बहुत ही कम उसके नंबर आए थे। परंतु हमें उसकी मुश्किलों को भी ध्यान में रखना चाहिए। सन उनचास में वह अपने साथियों के साथ था, वह फेल हो गया। साथी आगे निकल गए, वह रह गया। सन पचास में उसी दर्जे में उन लड़कों के साथ बैठना पड़ा जो पिछले साल आठवें सन में थे, आठवें दर्जे में थे। तो उसके अपनी क्लास के जो फ्रेंड्स थे वो तो आगे बढ़ गए थे, बट उसके जो बाकी जूनियर्स के साथ अब बैठना कितना बेचारे के लिए शर्मनाक होगा। पिछले वालों के साथ एक ही दर्जे में बैठना कोई आसान काम नहीं है। उसके दोस्त दसवें में थे, वह उन्हीं से मिलता, उन्हीं के साथ खेलता। अपने साथ हो जाने वालों में से किसी के साथ उसकी दोस्ती ना हो सकी, तो मतलब कोई उसका फ्रेंड नहीं बन सका। वह जब भी क्लास में बैठता उसे अपना बैठना अजीब लगता। उस पर सितम हुआ कि कमज़ोर लड़कों को मास्टर जी समझाते तो उसकी मिसाल देते। मतलब इतना ज़्यादा उसके साथ टीचर्स भी करते थे कि जो वीक बच्चे होते थे कहते थे देखो अगर पढ़ोगे नहीं तो टोपी जैसे फेल हो जाओगे। क्या मतलब है साम अवतार या मोहम्मद अली बलभद्र की तरह इसी दर्जे में टिके रहना चाहते हो? तो वही है कि बलभद्र की तरह यानी कि टोपी की तरह क्या इसी क्लास में रहोगे? ये सुनकर सारा दर्जा हंस पड़ता। हंसने वाले वे होते जो पिछले साल आठवें में थे। वह किसी न किसी तरह इस साल को झेल गया, परंतु जब सन इन्यास में उसे नवे दर्जे में ही बैठना पड़ा, तो सन इक्यावन में मतलब फिफ्टी वन में भी उसे नवे दर्जे में ही जब बैठना पड़ा, वह बिल्कुल गीली मिट्टी का लौंदा हो गया। गीली मिट्टी का लौंदा मतलब भाई कुछ भी बना लो उससे, क्योंकि अब तो दसवें में भी कोई उसका दोस्त नहीं रह गया था। आठवें वाले दसवें में थे, सातवें वाले उसके साथ, उसके बीच में वह अच्छा खासा बूढ़ा दिखाई देता था। तो मतलब अब दो साल तो मतलब बड़ा भी दिखाई देने लगा था। वह अपने भरे पूरे घर ही की तरह अपने स्कूल में भी अब अकेला पड़ गया था। तो जैसे घर में उसका कोई साथ नहीं देता था, अब वो क्योंकि क्लास में भी दो बार फेल हो गया तो अब कोई उसका दोस्त नहीं बचा। मास्टरों ने उसका नोटिस लेना बिल्कुल ही छोड़ दिया था। टीचर्स उसकी तरफ ध्यान ही नहीं देते थे। कोई सवाल किया जाता और जवाब देने के लिए वह भी हाथ उठाता तो कोई मास्टर उससे जवाब ना पूछता। परंतु जब उसका हाथ उठता ही रहा तो एक दिन अंग्रेजी साहित्य के मास्टर साहब ने कहा, तीन बरस से यही किताब पढ़ रहे हो, तुम्हें तो सारे जवाब याद हो गए होंगे। इन लड़कों को अगले साल हाई स्कूल का इम्तिहान देना है, तुमसे पार साल पूछ लूँगा। तो मतलब वो बार बार हाथ उठाता था, ठीक है, तो टीचर्स भी इधर ध्यान देते थे। तो फिर एक बार इंग्लिश के टीचर ने कह दिया उससे कि तुम तो, तुम्हें तो पता ही होगा, दो साल से तो इसको पढ़ ही रहे हो, अब ये बच्चों को तो अगले साल मतलब जाना है टेंथ क्लास में, तुमसे मैं अगले साल पूछ लूँगा। मतलब टीचर्स ने एक्सपेक्ट किया था ये फिर से फेल हो जाएगा। टोपी इतना शर्माया कि उसके काले रंग पर लाली दौड़ आई और जब तमाम बच्चे खिलखिलाकर हंस पड़े तो वह बिल्कुल मर गया। जब वह पहली बार नवे में आया था तो वह भी इन्हीं बच्चों की तरह बिल्कुल बच्चा था। मतलब अब तो उसे दो साल नाइन्थ क्लास में हो गए थे। फिर उसी दिन अब्दुल वहीद ने रिसेस में वह तीर मारा कि टोपी बिल्कुल बिला उठा, बिलबिला उठा। वहीद क्लास का सबसे तेज़ लड़का था, मॉनिटर भी था और सबसे बड़ी बात यह थी कि वह लाल तेल वाले डॉक्टर शरफुद्दीन का बेटा था और टोपी के फादर नीले तेल वाले डॉक्टर थे। उसने कहा, बलभद्र अबे तो हम लोगन में को घुसता है, एड्स वालन से दोस्ती कर, हम लोग तो निकल जाएंगे, बाकी तो हूँ ता उन्हीं सबन के साथ रहे के हो। मतलब वो कह रहा था कि तुम हमसे दोस्ती क्यों करने आ रहे हो। टोपी को उल्टा सीधा बोल रहा था कि भाई तू ऐसे लोगों के मतलब जाना जो यहीं पर जिन्हें रहना है, हम तो आगे बढ़ जाएंगे, तू तो इसी क्लास में पढ़ा रहेगा। क्योंकि दो साल वो फेल हो गया था तो सब उसको अब ताने मारने लगे थे टोपी को। ये बात टोपी के दिल के आर पार हो गई। उसने कसम खाई कि टाइफॉइड हो या टाइफॉइड का बाप, उसे पास होना है। परंतु बीच में चुनाव आ गए। डॉक्टर भृगु नारायण नीले तेल वाले खड़े हो गए, मतलब इसके फादर, टोपी के फादर अब चुनाव पे खड़े हो गए। अब जिस घर में कोई चुनाव के लिए खड़ा हो उस घर में कोई पढ़ लिख सकता है क्या? वह तो जब डॉक्टर साहब की ज़मानत जब्त हो गई तब घर में ज़रा सन्नाटा हुआ और टोपी ने देखा कि इम्तिहान सर पर खड़ा है। जमानत जब्त हो गई, यानी कि जो उन्होंने पैसे दिए हुए थे वो मतलब जब्त हो गए, तो घर में सब परेशान हो गए, तो सन्नाटा आ गया। वो पढ़ाई में जुटा, परंतु ऐसे वातावरण में कोई पढ़ सकता है, इसलिए उसका पास ही हो जाना बहुत था। मतलब सब कुछ इतनी कंडीशंस ख़राब थी तो पास ही हो जाए वही बहुत था। वाह दादी बोली, भगवान नज़रें बंद से बचाए, रफ्तार अच्छी है, तीसरे बरस तीसरे दर्जे में पास तो हो गए। दादी कहती हैं कि अब भाई भगवान ना बुरी नज़र से बचा ले। अब तीसरे दर्जे में मतलब सॉरी नवे तीसरी बार नाइन्थ क्लास में तीसरी बार तीसरे दर्जे से पास हो गया, यानी कि थर्ड टाइम फाइनली जा कर के अब ये थर्ड डिवीज़न से पास हो गया है। तो भगवान इसको बुरी नज़र से बचाया, ऐसा दादी ने कहा। तो बेचारे टोपी के साथ तो बड़ी गलत गलत चीज़ें हुई थी, ये हमने चैप्टर में देख ली। होपफुली आपको चैप्टर पसंद आया होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। Thank you.